नमस्कार मैं अबिशेग जख्मुला आपका जख्मुला डिश्टिल स्टूडियो में स्वागत करता हूँ तो आज मैं आपको कुछ इंफॉर्मेशन दोंगा कैमरे के बारे में जो आपको साइध ही पता होगी तो पहली इंफॉर्मेशन जो हमारे कैमरे का लेंस होता है वो गोल होता है तो हमारी जो इमेज है वो रेक्टेंगल क्यों आती है इसका सिंप्ली आंसर है जो कैमरे के अंदर सेंसर होता है वो रेक्टेंगल होता है जो हमारी इमेज कैप्चर करता है आप देख सकते हैं यह वाला जो पहला दिख रहा है शेटर है इसके बाद जो यह दिख रहा है रेक्टेंगल यह हमारा सेंसर है इंफर्मेशन nova 2 टाइप और्फ केमिरा सेंसर और बहुत टाइप किया होते हैं और जो पॉपुलर वह दो हैं एपी एससी एंड फुल फ्रेम जो सबसे बड़ा सेंसर होता है वो है आई मैक फिल्म फ्रेम दूसरा जो सबसे बड़ा सेंसर होता है वो है मीडियम फॉर्मेट सेंसर तीसरा बड़ा सेंसर होता है फुल फ्रेम और चौथा है एपी एससी पांच वे नंबर पर है फोर बाय थ फोटो हम फूल फ्रेम कैमरे से ले रहे हैं तो दोनों की इमेज जो आउट्पुट निकल के आएगा वो डिफरेंस होगा जो क्रॉप सेंसर होगे उसमें थोड़ी मैगनिफाई इमेज मिलेगी हमें और जो फुल फ्रेम कैमरा होगा उसमें उसके मुकावले थोड़े वाइडर सौट मिलेगा जो क्रॉप एक्टर होता है फुल फ्रेम में क्रॉप एक्टर वन होता है क्रॉप सेंसर में निकॉन और सोनी के क्रॉप एक्टर होता है 1.5 और कैनन का होता है 1. पर उनके मुकावले थोड़ा छोटा होता है information no.4 हर camera के उपर एक circle और एक line होती है क्या आपको उसका मतलब पता है यह वाली एक circle और उसके उपर line आपको इतना बताता है की आपकी sensor की location क्या है कैमरे के अंदर जो sensor होता है उसकी location कहां पर ह프 information no.5 क्या आपको पता है जो camera और viewfinder होता है उसके आंदर हमें कैसे दिखता है so viewfinder में दिखने का simple reason है जो हमारे camera का अंदर सटर होता है यह जो सब्से पहले दिख रहा है आपको टर है यह लाइट 이후 रिफ्लेक्ट करता है ऊपर ग्लस दिख रहा और अब धिन herman क्लिक करते हैं इस सेटर ऊपर चला जाता है सेंसर में लाइट आ जाती है अब हमें व्यू फाइंडर में दिखना बंद हो जाता है तो इसका यही रीजन है झाल जाता है और जाता है यहीस प्लेंग आ जाता है यह रिजित स्चानल प्लेज सब्सक्रण दिखे अग्यू